आज हम आपकी English class है उसमें unit first का activity 4 देखेंगे क्या है मैंने आपको टेक्सबुक में से करा दिया है यह आपकी सुध्या है जो मैं आपको वीडियो दिखा रही हूं कि आपको कैसे उसको फील करना है मैं पीडिया भी सेंट कर दूंगे आप उसको अच्छे से प्रिपेर कर दे जिससे कि आप एक्जाम में अच्छे से लिख पाएंगे ठीक है तो आई देखते हैं ठीक है activity 4 उदारा अंशार वाके लिखिए अब देखे एक्जामपल दिया है there is a green board in my classroom तो there is no well in my classroom यह आपके class में जो भी है आपकी कक्षा में उसमें आप उसका बारे में लिख सकते है फिर भी मैं आपकी help कर देती हूँ ताकि आपको आसाने से लिखने में आसानी रहेगी कोई problem नहीं जोगी ठीक है तो देखे यहां तक कहा है आपका अब मैं बताते हूँ आपको देखे यहां वाके लिखा है पहला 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 पांचा है, there is no platform in my classroom, छटा है, there is no gluten board in my classroom, साथा है, there is no chair in my classroom, आठा है, there is no roof in my classroom, इस तरह से आप ये पूरी activity, जो नमबर चार किया है, अपने स्वध्याय में भरेंगे और complete करेंगे, आगे देखते हैं, activity number 3 का C, अब activity number 3 का C है, इस सही बिधानों के सामने true और गलत बिधानों के सामने आप false लिखेंगे, तो देखिए, ये जो हिटूज की classroom है, उसी के अधार पर ये पना है, तो देखिए क्या लिखा है, हिटूज classroom is small, false, the bulletin board is green, true, it is an English book, false, there are two districts in the class, false, the picture are on the wall, true, there is a cupboard near the black board, हिटूज is on the first bench, ये भी true है, और ये भी true है, the ceiling is pink, false, the floor and the bench are clean, true, there is a dictionary on the table, true, तो आप इस तरह से अपना देखके, अपने सद्धा में fill कर लेंगे, मैं वीडियो के थूप भी बना रही हूँ, और आपको PDF भी send कर दूँगी, ठीक है, अब आगे देखते हैं, क्या है, आगे है activity number 3 का D, पाठ के आधार पर निम्द प्रशनों के उत्तर दीजे, अब जो मैंने हितूज classroom आपको पढ़ाया था, उसी में से ये question किया गया है, आप आप इसको देखें, और उसका जबाब देखें, ठीक है, तो ये देखें क्या क्या question है, वेर इसफिर। तो लिखेंगे हितूज इस इन देख्लास्रों, वट वेर इस दद्धिट द्धिन, द द्धिन सी नियर द्धूर, वेर इस द बुलत ذ पुल्त आपको, ये-पोल्टिन बूर किणः तो इस ए दुट देखें, ये है आपका, what are there in the cupboard, तो there are story book in the cupboard, आगे देखते हैं क्या है, is there a platform in the classroom, yes there is, फिर छठा है, is the classroom dirty, no the classroom is clean, सात्रा है there are students in the classroom, yes the students are in the classroom, आठवा है where is the dictionary, the dictionary is on the table, इस तरह से आपके ये question और answer complete हुए, आगे देखते हैं कि exercise में क्या है, आगे और एक activity है, activity number 3 का E, निम ने वाक्व कौन बोलता है, बोलने वाले का नाम वाक्व के सामने लिखे, तो देखे, मैंने जजबीर वाला आपको पढ़ाया था, उसमें, जो आपके जिसने भोला, उसके नाम के आगे लिखना है, तो here it is, कौन बोलता है, जजबीर, it's a nice video game, Miss Bar, is it a holiday today, कौन बोलता है, Miss Bar, what is there in your hand, कौन बोलता है, Miss Bar, yes, there is, कौन बोलता है, जजबीर, आगे देखते हैं, और क्या है, उसमें आगे देखिए, क्या लिखें, how are you, कौन बोलता है, Miss Bar, फिर, साथवा नमबर है, it's a video game, कौन बोलता है, just be it, फिर आठवा है, please, show it to me, कौन बोलता है, Miss Bar, ठीक है, इस तरह से, ये भी, activity हमारी complete होई, आगे देखते हैं, क्या है, activity number four, activity two का चित्र देखकर, जोडी में कारे करें, उदाहरन, अनुसार, प्रशनों को उत्तर लिखें, जो activity two मेंने किराया था, आपको, कितने picture हैं, जो buses थी, car थे, flower थे, वो सब थे न, तो उसको हम देखके, book में से, textbook में से, हम इसको fill करेंगे, तो देखें, लिखा है, there, sorry, example, are there five car in the picture, जो हमने उसमें देखा था, yes, there are, दूसरा है, are there three car in the picture, तो हम लिखेंगे, no, they are not, ठीक, there are not, तो इस तरह से हम पूरा अपनी exercise complete करेंगे, देखें कैसे, यह आपकी activity है, पहला है, there, sorry, are there five flower in the picture, तो पांच picture है, तो हम क्या लिखेंगे, yes, there are, फिर दूसरा है, are there eight bananas in the picture, yes, there are, फिर तीसरा है, are there four buses in the picture, no, they are not, यानि, अगर चार पिक्चर उसमें बसकी नहीं थी, तो हम क्या लिखेंगे, no, ठीक है, इसी तरह आपका है, चौथा, is there an elephant in a picture, in the picture, yes, there is, यानि एक elephant है न, तो हम लिखेंगे, yes, there is, इसी लिए यहाँ पे is लगा है, ठीक है, आगे देखते हैं, पाचवा है, are there six rabbits in the picture, yes, there are, फिर आपका है, is there a cow in the picture, no, there is not, गाए अंदर नहीं है पिक्चर के, तो cow मतलब क्या होता है गाए, तो हम लिखेंगे, कि नहीं, there is not, नहीं है, नहीं है, यह गलत है, ठीक है, इस तरह से आपकी activity complete हुई, आगे की activity देखते हैं, activity number 5, activity number 5 है, example, उदाड़ा और अनुसार वाक्य बनाईए, त्री pencil dash in dash box, यह मैंने आपको textbook में बनवा लिया था, फिर मैं यह आपको स्यध्यार में भरके भेज़ रही हूँ, आप देखें और आराम से लिखें इसको, तो देखें, क्या है, pens dash on dash table, तो क्या लिखेंगे, there are pens on the table, ठीक, आगे दिखते हैं, दूसरा क्या है, a post office near, a post office near police station, तो there is a post office near the police station, ठीक है, तीसरा है आपका, तीसरा लिखा है, the football team near their coach, there is the football team near their coach, four shops in shopping center, there are four shops in the shopping center, the dancer on stage, तो क्या होगा, there are the dancer on the stage, फिर है, five liners and one line in the tube, तो there are five liners and one line in the tube, आगे क्या दिखें, exercise में क्या है, seven new painting on the wall, there are seven new painting on the wall, फिर आठवा है, your book table, तो there is your book on the table, इस तरह से यह हम अपनी activity पूरी complete करेंगे, आगे देखते है, activity number six, यह activity number six है, इसमें ABC बाकि दिया है, जो सही क्रम से नहीं दिया है, हमको क्या करना है, इनको सही क्रम में लगाना है, तो देखिए, इसको पढ़ने से ही आपको लग रहा है, यह किन सब चीजों के बारे में दिया है, ठीक है, तो इसी तरह हम इसमें से और भी देखेंगे, और उसको एक एक करके हम लिखेंगे, यह देखिए, उसी का तीसरा भाग है, this is a garden, the time table in English, the dishes are on the dining table, the plants are small, यह देखिए, जैसे मैंने आपको बोला था कि किसी एक का नहीं है, तो पहला यह गार्डन का है, फिर दूसरा kitchen का है, और तीसरा railway station का है, तो आप लिखेंगे, this is a garden the tree are steady, the flower are beautiful, the plants are small, तो यह वाकि पूरा आपका का हो गया, गार्डन के बारे में हो गया, तो इन तीनों में अलग अलग दिया है, आपको तीनों में से जूटकी, यह वाकिया, यह sentence इसमें लिखने है, मैंने लिख भी दिया है, फिर भी आप एक बार ट्राइ करना लिखने का ठीक है, आगे देखते हैं क्या लिखा है, किचन के बारे में, अब किचन में जो जो आपके चीजे यूज होती है, उसके बारे में बताया है, कि this is a kitchen, the guest stop is on the platform, the dining table is round, the dishes are on the dining table, इसी तरह आप देखिए, आपके railway station के बारे में क्या लिखा है, लिखा है, this is the railway station, this is garden, the gate, the passenger are on the platform, the time table is in English, इसी तरह से ये पूरे आपके activity complete है, ठीक है, आप इसमें से देख के लिख लेंगे, अब हम देखते है activity number 7, activity number 7 में हम देखेंगे कि एक picture दिया हुआ, ये रेखिए आपके सामने है, इसी picture पे छोटे छोटे बार के बनाए गया है, और उसमें कुछ gapping दिया यानि खाली जग्या छोड़ी गई है, इस picture में से आपको देख किया हुआ, उसके बारे में हमको लिखना है, तो देखें पहला क्या है, कि, देखें यहाँ पे ध्यान से, कि this is a farm, ये खेत का चीन है, चित्र है, there is a cut in the, in it, there, there is a cut in it, यहाँ पे क्या है, वो है, बेल गारी ठीक है, यहाँ पे, फिर the bullock are under the tree, बुलक कहां बठें, यह देखें, under the tree, फिर the woman has a pot on, यह pot है, यह इसके कहां पे, सर पे, on her head, there are mangoes on, यह mangoes के है, यह इसके picture यह देखें, आपको यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे, on the tree, ठीक है, इस तरह से, आगे देखते हैं, Children are standing near the tractor, यह बच्चे कहां है, near the tractor, टेक्टर के पास में, तो इस तरह से, आप उसमें से, पूरा देख देखके, पिक्चर में से भारेंगे, वैसे मैंने भर दिया है, आप इसमें से देखके भी, एक स्टोरी बना सकते हैं, ठीक है, आगे हम देखते हैं, My page में क्या है, page one, My page है, इसमें निम्न अंग्रेजी सब्द और उनके हिंदी अर्थ त्यार किये गया हैं, जो लिखिये, अब च्यू, च्यू मतलब होता है, चबाना, इसको आप इस तरह तीन बार लिखेंगे, फिर उसका आप तीन बार हिंदी अर्थ लिखेंगे, इसको भी आप इसी तरह तीन बार लिखेंगे, फिर इसको हिंदी में लिखेंगे, इसी तरह यहाँ पर दिया है, नेवर, नेवर मतलब होता है, पडुसी, तो उसको भी आप तीन बार इसकी हिंदी लिखेंगे, इस तरह बार बार रिपीट करेंगे, बार बार लिखेंगे तो आपको अच्छी तरह learn हो जाएगा फिर यह देखिए forest forest मतलब होता है जंगल तो इसको भी आप इसी तरह लिखेंगे और उसके हिंदी और तो भी लिखेंगे ठीक है आगे देखने yard होता है पपुछना फिसको भी आप हिली सी तरह हीेल मतलब खोल जूब करम के अंदर रहता है उसके сेल् episódio系 या सीप देखे आप बाले में जाते हैं तो रेत में सीप होता है वो भी अपने सेल्स के अंदर रहता है तो उसका हम सेल गोलते हैं ठीक है, भी है, भी हाइड मतलब पीछे, ठीक है, इस तरह से आप ये पूरा लिख लिख के कई बार अगर रिपीट करेंगे तो आपको अच्छे तरह spelling भी लर्न हो जाएगी और इसकी हिंदी भी आपको जो इसका अर्थ होता है प्रपर वो पता चलेगा आगे देखते हैं कि activity no.2 में क्या है activity no.2 है निम्न वाक्यों को अंगरेजी में अनुबात कीजिए एक खरगो एक खरगोस और एक कच्छवा पड़ोसी थे तो आपको मैंने आप अपने टेक्सबुक में देखेंगे मैं अभी उसको आपको पढ़ा दूँगे और उसी में से आप फिर इसको देखके आप फिल करेंगे ठीक है तो देखिए टेक्सबुक में आपके कैसे लिखा है एक खरगोस और एक कच्छवा पड़ोसी थे तो ए हरे एंड ए टोटोस वेर नेबर ठीक है मैं तेज़ दोड़ता हूँ आई रन फास्ट खरगोस तेज़ दोड़ा दहरे रन फास्ट तुम तु बड़ा धी बड़ा ही धीमा है यू आर वेरे स्लो ठीक है इसी तरह आगे कच्छवा रेस जीत गया दटोटाइस वन द रेस फिर हम आगे देखते हैं क्या है तीसरा की सही विधानों के सामने ट्रू और गलत विधानों के सामने फाल्स का लगाई है आप नो और यस भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो आगे देखते हैं क्या है पहल तो नहीं वो कहा रहते तो जिंगल में थे ठीक है और पड़ोसी थे आप लिखेंगे नू दहरे रन फास्ट हाँ वो बहुत तेजी से दोड़ता था तो आप लिखेंगे यस यस लिखें या टू लिखें कोई भी चीत लिख सकते आप ठीक है सबसे पहले कौन पहुशता है कच्छव और खर्गोश की रिश में कच्छवा पहुशता है क्यों क्योंकि वो लगातार मेनत करता है आलस नहीं करता है इसी तरह आपको हमेशा पढ़ना है लगातार पढ़ना है अगर आप यह सोचेंगे कि एक्जाम में पढ़ लें तो सारी चीज़े आपके प्रिपेर नहीं हो पाएंगे इसलिए आपको हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि हमको रेगुलर पढ़ाई करनी चाहिए ठीक है चोथा है दहरे बिकम लाइक ए बॉल तो हरे क्या हो गया एक बॉल की तरह बन गया तो पूछ रहा है कि हरे बना के कौन बना तो कौन बना था कच्छुआ बना था क्योंकि उसने अपना सर और पैर सब अंदर से खोल लिया था ठीक है तो याए या ट्रू कुछ भी लिख सकते हैं ठीक है अब यह वीडियो यही समाप्त करते हूं आपसे अगले वीडियो में बाल कुछ रजएो सम दोल यहरा है अगले खोल चारी अपसे वीडियो से बना क्यों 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 करते हैं आपसे श्रू Сп rendezक है इसकारण से पह आदे हैं यह स।ोल